दिखाऊँगा आपको फ्राइडे का, मंडे का सेशन, तो हल्की कमजोरी नजर आएगी, पर हमें तो फ्राइडे भी डाइजेस्ट करना है। तो ये पहले काम करिए, ये आ गया फ्राइडे का ट्रेडिंग सेशन यूएस का। तीनों बेंचमार्क्स मिला जुला कामकाज हुआ था। डाउ में 300 पॉइंट फ्राइडे को दबाव के साथ ट्रेड हुआ था, पर हां सबसे बेहतर हफ्ता था दिसंबर के बाद डाउ के लिए। इस तरह से वो fed पॉलिसी के बाद मोमेंटम पिकअप हुआ है। खैर ये फ्राइडे की तस्वीर थी जो हमें डाइजेस्ट करनी है। प्लस फ्लिप करिएगा और अब दिखाइए कल का ट्रेडिंग सेशन, जो वीकनेस अक्रॉस द बोर्ड थोड़ी सी नजर आई। वीकनेस नहीं कहूंगा, हल्की सुस्ती, एक चौथाई से आधा परसेंट का दबाव था। जैसे किसी ने हेडलाइन में सही लिखा है ग्लोबली कि मार्केट रैली शायद एक ब्रीदर ले रही है इस समय, वो क्लियरली एविडेंट था स्क्रीन पे। तो ये दो दिनों के यूएस की चाल हमें डाइजेस्ट करनी है और इजी कर देता हूं, तब और अब लेकर आता हूं। हमने फ्राइडे को कहा छोड़ा था साढ़े तीन बजे यूएस के फ्यूचर्स को, क्योंकि उस दिन जब हम बंद हो रहे थे फ्यूचर्स फ्लैट थे। आज सुबह के फ्यूचर्स हल्के हरे निशान पे। तो ये सब डाइजेस्ट करना है, दो दिन का ट्रेड, फ्यूचर्स फ्यूचर्स के कॉम्बिनेशंस, ये रहा आपकी स्क्रीन पे। नेट नेट हल्की हल्की कमजोरी डाइजेस्ट करनी है, तो हल्का हल्का दबाव गिफ्ट निफ्टी भी आपको दिखा रहा है। लेकिन इस बीच हुआ क्या, सब कुछ पर्सपेक्टिव में रख लिया जाए नीरज जी के साथ। उसके बाद गाबा सर के पास चलेंगे निफ्टी, निफ्टी बैंक में आज मंगलवार का अप्रोच समझने के लिए। नीरज जी गुड मॉर्निंग, कैसे रहे दो दिन?
दो दिन बहुत बढ़िया रहे।
सॉरी दो दिन कैसे, एक दो तीन चार दिन, मतलब चौथा दिन आज है, हाँ तीन दिन कैसे रहे?
चार दिन कैसे? तीन दिन, तीन दिन, तीन दिन अच्छे रहे, दो दिन सोते हुए कट गए।
हाँ फिर भी आज ये गजब है, एक्सटेंडेड वीकेंड के बाद लौट के आए और आज नींद कम, नींद पूरी नहीं हुई मेरी।
पता है ये जो बना हुआ है ना आपका हैंगओवर, ये कम से कम एक महीने तक आप रोज देर तक सोएं तो उतरेगा।
नहीं, इसमें इशू ये हो गया कि आप होली खेलने के बाद आप, अच्छा हमने पानी का भरपूर इस्तेमाल करा, सॉरी उसके लिए, अपन हम एंजॉय करी, लपा एंजॉय करी, उसके बाद सो गए थे।
खूब इस्तेमाल किया, यस। हम्म,
और होली के बाद सोने का तो मजा जो है खतरनाक वाला है। तो फिर उसके बाद फिर रात में गड़बड़ा गया सब सिस्टम, पूरी चेंज हो गई।
हाँ तो वो साइकिल चेंज हो गई,
और अब ऐसा लग रहा है बिल्कुल तीन दिन की छुट्टी के बाद नहीं ऐसा लग रहा है कल रात भर काम करके गए थे फिर सुबह उठाए।
फिर से बन गया। <laughs> चलिए वही होता है। तो <clears throat> होली बहुत बढ़िया रही, मज़ेदार रही। और शुक्रवार को तो हमने ध्यान से मार्केट देखा भी नहीं था जो बंद हुआ था यूएस का, <laughs> खाली सरसरी तौर पे खाली वो देख लिया था।
हाँ।
लेकिन कल भी जो है मार्केट थोड़ा सा लैकलस्टर था, दबा हुआ था। यार देखो, अब कोई बहुत बड़ा ट्रिगर US market के लिए इस समय नहीं है जो उसको ड्राइव करे, आइदर वे में आप कह सकते हैं। केवल एक, एक नंबर आना है पीसी वाला, इस, इसी हफ्ते आएगा वो, तो वो ठीक है, आता रहेगा, देखते रहेंगे। अब जो बड़ा ट्रिगर बनेगा ना वो अप्रैल में जो रिजल्ट्स आने शुरू होंगे क्यू वन के, उनके अमेरिका के, उस पर मार्केट अब, अ, रिएक्शन देगा, क्योंकि वही सबसे बड़ा ट्रिगर मार्केट के लिए बना हुआ है। तो ट्रेडर्स को जहाँ थोड़ा बहुत प्रॉफिट बन रहा वहाँ ले रहे हैं या कहीं बाइंग कर रहे हैं, ये दोनों चीज़ें चल रही हैं। और, अ, जून से पहले कोई बड़ा ट्रिगर नहीं, उसको लेकर के जो अटकलें लगेंगी अभी उसका कोई मतलब नहीं है। रिजल्ट सीजन असली ट्रिगर होगा। और, अ, जो बड़े वाले स्टॉक हैं, सात बड़े, उनमें से अच्छी खासी हो गई। अब इसमें दो तरह के मैं आपको व्यू आपके सामने रखता हूँ।
Goldman Sachs का ये कहना है कि मंथ एंड और क्वार्टर एंड में रीबैलेंसिंग होती है बड़े फंड्स की, पेंशन फंड की, इन सब की, तो करीब 35 बिलियन डॉलर का पुल बैक हो सकता है, यानी मार्केट पे एक झटका लग सकता है। लेकिन डॉयच बैंक ये कह रहा है कि आगे जाते हुए पहले क्वार्टर में बहुत पैसे लोग डाल देते हैं, वो अपना एलोकेशन वगैरह सब कर देते हैं, फिर अगले तीन चार महीने मार्केट थोड़ा सुस्त सा रहता है, तो फिर ट्रिगर वहीं पे आएगा जून में कि अगर रेट कट होता है नहीं होता उस पर तय होगा। तो ये दो बड़े बैंकों ने जो अपने गाइडेंस दिए हैं अपने इन्वेस्टर्स को, उसको ध्यान में रखना चाहिए। इसलिए मार्केट आपको थोड़ा सा सबड्यूड सा दिखेगा बड़े ट्रिगर की वजह से। दो और चीज़ें हैं जो परेशान कर सकती हैं इंडियन मार्केट को। एक, कच्चे तेल में नरमी नहीं आ रही, फिर से सत्तासी डॉलर के आसपास निकल गया है। तो लड़ाई हो रही है, रशिया में एक बहुत बड़ा हमला भी हो गया था,
अरे हेडलाइन में डाल दे, कोई लफड़ा ज्यादा बढ़ रहा है क्या?
अभी बहुत बड़ा हमला किया उन्होंने यूक्रेन के ऊपर, वो उनकी रिफाइनरी पर ड्रोन से हमले कर रहे थे छुटपुट छुटपुट, अभी उन्होंने massive attack, counter attack Russia ने कर दिया उधर, तो लड़ाई थोड़ी और बढ़ रही है। फिर उस चक्कर में क्रूड और तेज़ी पकड़ रहा है। तो मुझे लगता है ये एक थोड़ा सा कंसर्न इंडिया के लिए बनेगा। अगर ये 90 क्रॉस हो गया ना तो फिर ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। दूसरा, गोल्ड भी बहुत बढ़ता जा रहा है। गोल्ड अभी सुबह सुबह हमने पढ़ा कि Goldman Sachs ने कहा है कि इस साल तेईस सौ डॉलर का भाव हो जाए गोल्ड का। अभी चल रहा है कितना, इक्कीस सौ इकहत्तर, सवा सौ डॉलर यहाँ से और ऊपर जाएगा।
पिछहत्तर।
और कह रहे हैं कि कोई नरमी के संकेत नहीं है। डॉलर की, गोल्ड की बाइंग ना, वो उसकी बहुत सारी कहानियाँ हो सकती हैं, इसलिए मुझे लगता है गोल्ड थोड़ा सा अलग पर्सपेक्टिव देखना चाहिए लोगों को। तेईस सौ डॉलर तक क्या रहे। खैर ये सब लॉन्ग टर्म स्टोरी है। नेट नेट आज का मार्केट ठंडा कहिए आप यूएस का, थोड़ा सा ठंडा मार्केट है वहाँ पे, कोई बहुत बड़ा क्यू नहीं लेना चाहिए क्योंकि हम अपने अलग दुनिया में चल रहे हैं आजकल।
हम्म, ठंडा है भाई साहब, हैंड ओवर ठंडा सा आया है।